प्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल रॉयल राजपुताना किचिन को और इस घंटे बटन को दबाईए हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए और ये बिल्कुल फ्री है आज हम बराएंगे बर्बन बिस्किट केक बहुत ही तेस्टी स्पॉंजी केक और यह बहुत ही कम टाइम में बन जाएगा फ्रेंड्स स्वागत है आपका दी रॉयल राजपुताना किचिन में आपको दिख रहा है बहुत ही स्पॉंजी तो जब कभी कोई भी आकेशन हो आप को जरूर ट्राइ करें वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और शियर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना मुलें तो आभी चलते हैं इस केक को बनाने तो इसकी प्रपेशन स्टार्ट करेंगे प्रपेशन के लिए हम लोग उने सबसे पहले उसमें अब हम लोग बटर या पिर आप किसी भी ऑैल से इससे पृपेशन स्टै ऑच मुटो होता है वह होता है कि हमारा जो केक चिपके ना और हमें दुप असक़ निकालने तो इसलिए हम लोग लोग रेंने को गरीषो स्टेर्प करते हैं अब हमने यहां दो पैकेट बर्बन बिस्कुट के लिए थे मतलब 300 ग्राम बर्बन बिस्कुट है 150 ग्राम का एक पैकट था तो अब हम इसे रफली चॉप कर रफली मतलब तोड लेंगे और फिर उसके बाद में इसको इसमें आपको क्रीम के साथ ही तोड़ना है बिना क्रीम लेकर शखेश लिए अब को ग्रांड गरंडे जालता है अब है यह देखिए यह देखिए यह फेल दो चीनी ब्राइं बड़रि चोण बίας बायब Ala Blois Not केक हैं बहुत ही सिंबल है गाइस करेंदा लिया हमें अब तो फिर्वर देखते हैं और उसके में क्पनीन पराइनमक आके धसी लेい लिए। इसमें लोग नहीं पेटेंगे तो सबस्कुर्ण अब यहां मैंने 300 g बबन बिस्किट लिया था और लग बग नहीं तो हमारी 50 g चीनी थी मतलब 350 g ग्राम्स हो गया यह और इस 350 g का जो हमारा पाउडर है इसमें हम लोग 1 cup इन दूढ डालेंगे इस इसा बाइटर की कंसिस्टेंसी बहुत ज्यादा पतली भी नहीं है और ज्ञाधा गाडी भी नहीं रहेकी सिट आप झाले कर था घ्यान तो यह उसकेद्ट में नहीं रहे रहेगी इस 보शन थैप नहीं हिसके कर दो ऊपसुट है महाम कड़ी का सथ करके द diferentes तो दो आप शो तो यह देखिए इसमें अब यह हो गया मतलब इस पैचुला से मैंने हलका से इसे मिक्स कर दिया है तो अब हम लोग क्या करते हैं कि अब इसे और अच्छे से मिक्स करते हैं इसके जो बिलकुल लंब्स है वो गायब हो जाएंगे अब इसमें डालेंगे आदी छोटी चम्मच बेकिन पाउड़र का इसमें आपको बिस बेकिंग पाउडर डाला है ईसमीब्सकरर से आपको एक बार इसे ऐसे कर लीम कीई हम इसमें अब घिकिला जत्किह बिलकुल घ् organize से तो यह हमारा बैटर बिलकुल रेदी हो गया है और लगबग में बनाने माम आथ से साथ मिन लग कहीं होगी मुश्किल से और हमारा जो अवन है वह हमने प्रीहट होने के लिए रख दिया तो कुछ नहीं है अब तो कुछ नहीं करना अब आपको क्या करना है केक टिन लेनी अपनी और ग्रीस क्यूए आप चाहे तो इसमें नीचे बटर पेपर लगा सकते लगा सकते लेकिन बटर पेपर लगाने की जरुद्ध नहीं है वैसे ग्रीस कर लेते हैं अगर आपी सिंप्ली बहुत एजीली निकल जायता है तो इसमें अब हम लोग हमारे केक का बैटर समर्ट कुछ भीछिन साची कर देंगे के कि अध्यागि के यह दूछिना पर भीषिट नहीं अटयों आप जान इटा च्क पर प्रशल भीछिन ऑट अध्या नहीं से अध्यागिक रहा है अज़न के रह जो बड़ा केक नहीं वह दे श्च प्रेक्ट करका संधा है यह तो पू जब तो पीजिए है तो अब बढ रिल मस्ट भी अजिए करना से थोड़ा श्ट श्ट अब देगे और फिर इसके बार में हलका से एयर है वो निकल जाये और यह सटनक हो जाए अब हम लोग इसे 20 मिनिट के लिए बेक करेंगे बेक करना है तो अंदर से कच्छ जहने के चांसे हैं लो फ्लेम पे 20 मिनट के लिए बेक करें और यह देखे हमारा केक बेक होकर के बिल्कुल रड़ी हो गया है चेक कर कीजिए आप ऐसे नाइफ डाल के चेक कीजिए अगर बिल्कुल प्लेन आ रहा है तो विच मेंस हमारा जो केक है वो रेड़ी हो गया अब इसे केक टिन से इजीली निकाल लीजे और डेकुरेट कीजे और एंज्वाइ कीजे इस केक को बहुत ही स्पॉंजी बना है यह केक किसी भी एंगल से लग रहा है कि यह बिस्कृ का केक है नहीं लग रा ना तो तो किसी को भी निलगेगा झाल समल कियो